प्यार को लेकर कई कहावतें प्रचलित है, जैसे कि प्यार अंधा होता है, प्यार में जाति नहीं देखी जाती, वगैरह वगैरह। लेकिन बीते कुछ सालों में ऐसे कई मामले सामने आए हैं जिन्हें देखकर लगता है कि अब प्यार के मायने ही बदल गए हैं। नए ज़माने का प्यार अंधा होने के साथ साथ अब जानलेवा भी हो गया है। कुछ ऐसा ही मामला राजधानी दिल्ली से सामने आया है। यहाँ के नांगलोई इलाके में रहने वाली सोनिया उर्फ सोना नाम की एक लड़की ने अपने इंस्टाग्राम पर I love भूत लिख रखा था। घर में भी जब वो फ़ोन पर बात करती थी और कोई पूछता तो वो कहती थी कि अपने भूत से बात कर रही हूँ। लेकिन उस वक्त सोनिया ने ये नहीं सोचा होगा कि उसका प्यारा भूत ही एक दिन उसकी जान का दुश्मन बन जाएगा। दरअसल नांगलोई की सोनिया करवा चौथ के दिन अपने घर से सामान लेकर अपने प्यारे भूत के पास जाने के लिए निकली थी। सोनिया ने भूत के लिए करवा चौथ का व्रत भी रखा हुआ था। वो चाहती थी कि वो भूत के हाथों पानी पीकर अपना व्रत खोले, लेकिन उसे ये मालूम नहीं था कि अब उसके साथ आगे क्या होने वाला है। जिस भूत की लंबी उम्र के लिए उसने करवा चौथ का व्रत रखा था, उसी भूत ने सोनिया की हत्या कर दी और लाश को जमीन के चार फीट नीचे दफना दिया। सबसे हैरानी वाली बात यह है कि सोनिया सात महीने की प्रेग्नेंट भी थी। सोनिया के परिजनों का कहना है कि वो ये तो जानते थे कि सोनिया किसी से प्यार करती है, लेकिन वो भूत कौन है ये उन्हें मालूम न था। बाद में जब जानकारी मिली तो पता चला कि उस भूत का नाम संजू है, लेकिन वो भूत संजू नहीं बल्कि असल में सलीम था। सोनिया की छोटी बहन ने कहा कि जब हम घर गए तो पता चला कि सोनिया जिसे भूत कहती थी वो मुस्लिम है। सोनिया को Social media पर एक्टिव रहने का बहुत शौक था। वो रील बनाया करती थी और Social media पर अपलोड भी करती थी। सोनिया के इंस्टाग्राम पर सड़सठ सौ फॉलोअर्स थे। वो जिंदा दिल थी, जीना चाहती थी, लेकिन वो जिससे प्यार करती थी उसी सलीम ने उसकी गला दबाकर हत्या कर दी। इसके बाद उसका शव हरियाणा के रोहतक के जंगल में दफना दिया। सोनिया सात महीने के गर्भ से थी और सलीम से ही शादी करने की जिद कर रही थी, जबकि सलीम उससे शादी के लिए राजी नहीं था। सोनिया के परिवार का दावा है कि सोनिया जिस भूत से बात करती थी उसका असली नाम सलीम है। ये उन्हें 21 अक्टूबर यानी करवा चौथ के अगले दिन पता चला, जब सोनिया की तलाश में उनकी बेटी संजू सलीम के घर पहुंची। दिल्ली पुलिस को इस मामले की शिकायत 23 अक्टूबर को मिली। इसके बाद पुलिस ने सलीम को हिरासत में लिया और जब उससे पूछताछ की गई तो उसने कत्ल की बात कबूल कर ली। दिल्ली पुलिस के मुताबिक संजू उर्फ सलीम ने पूछताछ में बताया कि हत्या की साजिश उसने पहले ही रच ली थी। इसके लिए उसने अपने दो साथियों ऋतिक और पंकज को भी शामिल कर लिया। करवा चौथ का दिन फिक्स किया और फिर उसने एक कार किराए पर ली। रात में जब सोनिया अपना सारा सामान लेकर घर से निकली तो संजू और सलीम को नांगलोई इलाके में मिली। वहां से संजू उसे सीधे रोहतक की तरफ लेकर गया। रास्ते में उसने सोनिया की गला दबाकर हत्या कर दी और फिर रात में ही उसकी बॉडी को रोहतक के जंगल में दफना दिया और वापस दिल्ली लौट आया। सोनिया 7 महीने की प्रेग्नेंट थी और उससे शादी करने की जिद पर अड़ी हुई थी, लेकिन सलीम चाहता था कि वो अपना अबॉर्शन करा ले, लेकिन सोनिया इस बात के लिए राजी न थी। पुलिस ने बताया कि संजू उर्फ सलीम पुलिस के हत्थे तब चढ़ा जब वह बिना नंबर प्लेट की बाइक से पश्चिम विहार में घूम रहा था। उसके पास से जो आईडी कार्ड मिला वह सोनिया के पिता का था। इस वजह से सोनिया के पिता को जानकारी मिली और उन्होंने नांगलोई थाने को जानकारी दी। मृतका के परिजनों का कहना है कि थाने में पुलिस ने उनकी बात नहीं सुनी। जब वो पहली बार शिकायत करने पहुंचे थे तो उनसे पुलिस ने कहा था कि दोनों पति पत्नी हैं, फोन बंद कर दिया होगा और वापस लौट आएंगे, और डांट कर उन्हें थाने से वापस भेज दिया था। जब संजू उर्फ सलीम को पश्चिमी दिल्ली पुलिस ने पकड़ा तब जाकर पुलिस ने उससे पूछताछ शुरू की और संजू उर्फ सलीम ने सारा सच कबूल कर लिया। वह पुलिस को लेकर रोहतक में उस जगह पर भी पहुंचा जहां उसने बॉडी दफनाई थी। पुलिस ने इस मामले में अब सलीम और उसके एक साथी पंकज को गिरफ्तार कर लिया है, जबकि दूसरा आरोपी ऋतिक अभी फिलहाल फरार है। दिल्ली पुलिस का कहना है कि संजू का असली नाम सलीम है। यह बात सोनिया जानती थी या नहीं, इस बात की भी जांच चल रही है। अगर कोई भी तथ्य सामने आते हैं तो इस मामले में उससे जुड़ी कानूनी कार्यवाही की जाएगी। पुलिस इस पूरे मामले की जांच कर रही है और ऋतिक को गिरफ्तार करने की भी कोशिश की जा रही है।